नमस्कार दोस्तों, पशु परिचर भर्ती जिसमें हम टारगेट लेकर चल रहे हैं 135 का, 135 प्लस स्कोर, यानी कि सेफ हमें होना है। जिस दिन रिजल्ट आता है, जिस दिन एग्जाम देकर आते हैं हम, रिजल्ट की छोड़ो, एग्जाम देकर जिस दिन घर आते हैं उस दिन हमें यह लगना चाहिए कि हम तो इस भर्ती में सेफ हो गए, हमारे को तो अब ज्वाइनिंग ही का इंतजार करना है दोस्तों। उसके लिए पहले हमने थ्योरी पढ़ी, थ्योरी पढ़ने के बाद अब टॉपिक अनुसार क्वेश्चन आंसर, टॉपिक अनुसार क्वेश्चन आंसर के साथ ही 2500 क्वेश्चन राजस्थान के जीके के हम कर रहे हैं। इसके बाद मॉडल टेस्ट पेपर आपके सामने रहेंगे दोस्तों, यानी कि ये सभी चीजें आप प्रतिदिन अटेंड करते जाएंगे ना तो आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, कंप्लीट चीजें आपको यहां पर मिल जाएगी। बाकी complete course Kuchaman online classes app पर उपलब्ध है। ऐप में जाकर आप नोट्स की पीडीएफ, क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ है, उनको प्राप्त कर सकते हैं। प्यारे मित्रों, नॉर्मल चार्ज के साथ कोर्स है, तो सभी साथियों से मेरा अनुरोध रहेगा कि जो भी प्यारे मित्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं उस कोर्स से अध्ययन करें दोस्तों। बेहतरीन कोर्स है, एक बार जाकर देख लो आप, फिर आपको चलेगा इतना सस्ता कहीं और नहीं दोस्तों। आज जो हमारा राजस्थान कला संस्कृति का टॉपिक रहेगा वो है लोक संत एवं संप्रदाय। 105 क्वेश्चन लेकर आया हूं और शायद ही आपको कहीं पर इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक जगह एक साथ मिलेंगे दोस्तों। तो सबसे पहला काम वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करने का है। और जो भी प्यारे मित्र इस वीडियो पर आ रहे हैं उनसे एक आज बेहतरीन निवेदन कर रहा हूं मैं। आज का निवेदन, जो भी मित्र यहां पर जुड़ रहा है वो मेरे साथ इंस्टाग्राम आईडी पर जरूर जुड़ेगा और उसके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। और आप अगर लिंक का यूज नहीं करते हैं तो यहां से सीधा सर्च करके मेरे साथ, मेरी पर्सनल आईडी है, वहां पर आप जुड़ सकते हैं दोस्तों, जहां से आप किसी भी प्रकार की कोई जानकारी ले सकते हैं। पहला क्वेश्चन, कौन सा कूट सुमेलित नहीं है? लोक संत और उनके ग्रंथ दिए गए हैं। सबसे पहले संत जाम्भोजी विश्नोई धर्म प्रकाश, संत रजब जी सर्वांगी, संत दादूदयाल सिंभूदड़ा। सिंभूदड़ा जो ग्रंथ है ये किनका है दोस्तों? किनका है? जसनाथ जी का। किनका है? जसनाथ जी का है दोस्तों ये ग्रंथ, जसनाथ जी का। तो दादूदयाल जी के ग्रंथ का क्या नाम है? दादूरी वाणी, दादूरा दोहा, एक इंपॉर्टेंट है कायाबेली, यह पूछा जा सकता है कायाबेली, यह गलत दिया गया स ऑप्शन आपका। और संत राम रामचरण जी का है अर्णब वाणी दोस्तों। तो यहां पे जो सही रहेगा आपका स ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, कौन सा कूट सुमेलित नहीं है? लोक संत और जन्म वर्ष। तो चलिए देखते हैं।
पहले लोक संत जनवर मीरा, मीराबाई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी, दादू दयाल जी पंद्रह सौ चौवालीस ईस्वी, संत जसनाथ जी चौदह सौ बयासी ईस्वी, संत चरणदास जी पंद्रह सौ तीन। चरणदास जी का जन्म कब हुआ था? गलत है ये, सत्रह सौ तीन में हुआ था, सत्रह सौ तीन ईस्वी के अंदर। तो द ऑप्शन आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, संत जसनाथ जी के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? जो गलत है वो बताना है। अच्छा क्वेश्चन है। इनका जन्म चौदह सौ बयासी ईस्वी में बीकानेर के कतरियासर गांव में हुआ। कतरियासर में इन्होंने बारह वर्ष, ये गलत हो गया। पंद्रह सौ छह में इन्होंने कतरियासर में समाधि ली और इनके उपदेश सिंभुदड़ा व कोंडा नामक ग्रंथ में संग्रहित है। तो वह ऑप्शन यहां पे आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, कौन सा कूट सुमेलित नहीं है? ये कूट वाले क्वेश्चन एग्जाम में डिट्टो पूछे जाएंगे दोस्तों, समझ गए। संप्रदाय और प्रमुख पीठ, जसनाथी संप्रदाय की प्रमुख पीठ है कतरियासर बीकानेर। रामसनेही संप्रदाय की प्रमुख पीठ है शाहपुरा। निरंजनी संप्रदाय की प्रमुख पीठ है गाडा। गाडा अब आ गया डीडवाना कुचामन में, डीडवाना कुचामन जिले में। चरणदासी संप्रदाय की प्रमुख पीठ डेरा। तो यहाँ पे जो दी गई है चरणदासी, जो चरणदासी है उनका जन्म स्थान तो डेरा अलवर है, लेकिन जो प्रमुख पीठ है ना वो दिल्ली में है। कहां पर है? दिल्ली में। तो आपका द ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर पांच में, कौन सा कूट सुमेलित नहीं है? लोकसंत और जन्म वर्ष, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए देखते हैं। संत जाम्भोजी जिनका जन्म हुआ था चौदह सौ इक्यावन में, संत रामचरण जी सत्रह सौ इक्यासी में थोड़ा हुआ था जन्म, गलत दे रखा है। देखिए अब दो चीज है, अगर आप ओरिजिनल जो ग्रंथ है उनके अनुसार चलेंगे तो सत्रह सौ बीस दे रखा है, लेकिन जब आप आरबीएससी में जाएंगे, आरबीएससी की बुक पढ़ेंगे तो वहां पर सत्रह सौ उन्नीस दे रखा है। दोनों बता दिए मैंने आपको, वह ऑप्शन सही रहेगा। जसनाथ जी का चौदह सौ बयासी ईस्वी, चरणदास जी का सत्रह सौ तीन ईस्वी। क्वेश्चन नंबर छह है, कौन सा कूट सुमेलित नहीं है? लोकसंत और उनके संप्रदाय कौन सा नहीं है? संत जसनाथ जी जसनाथी संप्रदाय, संत मावजी का निरंजनी संप्रदाय नहीं है। कौन सा है? मावजी का निष्कलंक, निष्कलंक संप्रदाय। तो वह ऑप्शन सही रहेगा। रामचरण जी का रामसनेही संप्रदाय, लालदास जी का लालदासी संप्रदाय। अगला क्वेश्चन सुमेलित करना है, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन आया आपकी स्क्रीन पे, सुमेलित करके उत्तर बताना है। चलिए, संप्रदाय प्रमुख पीठ, गुदड़ संप्रदाय, नवल संप्रदाय, चरणदासी संप्रदाय, अलखिया संप्रदाय।
तो देखिए मित्रों, गुदड़ संप्रदाय जिसकी प्रमुख पीठ है दातड़ा में, दातड़ा भीलवाड़ा में। नवल संप्रदाय की प्रमुख पीठ है जोधपुर में। चरणदासी संप्रदाय की प्रमुख पीठ अभी भी मैंने बताया है दिल्ली में है। और अलखिया संप्रदाय की प्रमुख पीठ है बीकानेर के अंदर। दो एक तीन चार, ब ऑप्शन आपका यहाँ पे रहने वाला है सही। क्वेश्चन नंबर आठ, थोड़ा सा ये जो असुमेलित वाले या सुमेलित करने वाले ये क्वेश्चन है, इनमें थोड़ा समय लगेगा, बाकी हम सुपरफास्ट स्पीड से चलेंगे। वंदे भारत चलिए ना उसकी स्पीड से। सलेमाबाद प्रसिद्ध है किसके लिए बताइए? सलेमाबाद किसके लिए प्रसिद्ध है? निम्बार्क पीठ के लिए। निम्बार्क संप्रदाय की पीठ है सलेमाबाद के अंदर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर बोहरा संप्रदाय का प्रमुख उर्स लगता है? बोहरा संप्रदाय का प्रमुख उर्स लगता है गलियाकोट में। तो ब ऑप्शन गलियाकोट में बाबा फखरुद्दीन की दरगाह पर दोस्तों, ऑप्शन ब सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस, कौन सा कूट सुमेलित नहीं है? संप्रदाय और प्रमुख पीठ। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उत्तर आपको यहां पर आराम से देना है। तो चार संप्रदाय दिए रखे हैं, आराम से आप है जो उत्तर है वो बता सकते हैं दोस्तों। तो जल्दी से बताइए दोस्तों, देखते हैं किन किन साथियों का सही होता है ये। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। हंस संप्रदाय सलेमाबाद, रसिक संप्रदाय रेवासा सीकर, गौड़ीय संप्रदाय गोविंद देव जी जयपुर, वल्लभ संप्रदाय की शाहपुरा में नहीं है, नाथद्वारा में प्रधान पीठ मुख्य पीठ नाथद्वारा में। तो द ऑप्शन आपका सही यहां पे रहेगा। वल्लभ संप्रदाय, वैष्णववाद संप्रदाय, स्थापना वल्लभाचार्य ने की थी इसकी, समझ गए। अगला क्वेश्चन, पाशुपत संप्रदाय से संबंधित गुरु विश्वरूप का उल्लेख मिलता है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन, किसमें? हर्ष पर्वत का शिलालेख जो नौ सौ पचहत्तर ईस्वी में लिखा गया उसके अंदर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बारह है, भक्तिरस कवित्री मीराबाई थी कौन? एक राजपूत शासक की पत्नी दोस्तों, द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्नलिखित में से असुमेलित युग्म है वो आपको यहां पर बताना है। तो अच्छा क्वेश्चन है ये, आराम से बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। रामसनेही संप्रदाय की शाखाएं और उनके प्रवर्तक। चलिए, सिंहतल बीकानेर संत हरिदास जी, रेण नागौर संत दरियाव जी, खेड़ापा जोधपुर ग्रामीण संत रामदास जी, शाहपुरा चरणदास जी नहीं है, रामचरण जी ने की थी। रामसनेही संप्रदाय की रामचरण जी, तो शाहपुरा रामचरण जी, शाहपुरा शाहपुरा शाखा। द ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, कौन सा कूट सुमेलित नहीं है? जो सुमेलित नहीं है वो बताना आपको। दादू पंथ प्रमुख पीठ नारायणा में है, लालदासी संप्रदाय की शेरपुर में है, रजापंथी की अजमेर में नहीं है, विश्नोई संप्रदाय की मुकाम में। तो यहाँ पे स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सुमेलित कीजिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पहले ही बोल रहा हूं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। सुमेलित करना द्वारकाधीश, श्रीनाथ जी, मथुराधीश, गोविंद देव जी, कोटा, नाथद्वारा, जयपुर और कांकरोली, कहां कहां पर है? तो चलिए सबसे पहले द्वारकाधीश कांकरोली, श्रीनाथ जी नाथद्वारा, मथुराधीश कोटा, गोविंद देव जी जयपुर। तो चार दो एक तीन, चार दो एक तीन, चार दो एक तीन, ये रहा पहला ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह, मध्यकालीन मेवात के प्रसिद्ध संत, मध्यकालीन मेवात के प्रसिद्ध संत कौन थे? तो वह ऑप्शन सही रहेगा लालदास जी। कौन थे? लालदास जी। क्वेश्चन नंबर सत्रह, सन्यासियों के सुल्तान के उपनाम से किसे जाना जाता है? सन्यासियों के सुल्तान हमीदुद्दीन नागौरी को, हमीद उद्दीन नागौरी को दोस्तों, स ऑप्शन। नेक्स्ट है, सलेमाबाद में निम्बार्क संप्रदाय की स्थापना किसने की? निम्बार्क संप्रदाय जो सलेमाबाद में है प्रधान पीठ, उसकी स्थापना परशुराम देव ने, परशुराम देव ने दोस्तों। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, शक्कर पीर बाबा के नाम से प्रसिद्ध हजरत हाजिब शक्कर बादशाह की दरगाह स्थित है कहां पर? नरहड़ के शक्कर पीर, नरहड़ में दोस्तों। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन बीस, निर्गुण ईश्वर, निर्गुण ईश्वर में विश्वास रखने वाले मल्लिनाथ जी के नाम पर बाड़मेर और बालोतरा परगने का नाम पड़ा क्या? मालानी प्रदेश दोस्तों। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन इक्कीस, कि संत ने राजस्थान में सूफी मत एवं चिश्ती संप्रदाय की स्थापना की थी। सूफी मत चिश्ती संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने। वह ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन बाईस, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहां स्थित है? तो सही रहेगा स ऑप्शन, कहां पर है? अजमेर में। कहां पर है? अजमेर में। क्वेश्चन तेईस, बालिंद बालिन जी के गुरु कौन थे? बालिन जी के गुरु थे दादू दयाल जी। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 24, प्राचीन राजस्थान में कौन सा क्षेत्र बौद्ध धर्म का केंद्र रहा था? प्राचीन राजस्थान उसमें कौन सा क्षेत्र बौद्ध धर्म का केंद्र रहा? तो सबको पता है बेराट रहा था, बेराट सभ्यता भी है, कोटपूतली बहरोड में आता है बेराट, ब ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट, कि संत ने अपने शिष्यों के लिए 29 नियमों की पालना पर जोर दिया था, किन्होंने दिया था? तो द ऑप्शन सही रहेगा, संत जाम्भोजी ने। विश्नोई संप्रदाय, विश्नोई, विश्नोई बी 29 हो गए ना नियम। अगला क्वेश्चन, नाथ संप्रदाय की प्रमुख पीठ स्थित है, नाथ संप्रदाय की कहां पर है? जोधपुर के महामंदिर में, महामंदिर जोधपुर, स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन 27 है, राजस्थान में धार्मिक जीवन को नई दिशा देने में सर्वप्रथम योगदान देने वाले संत धन्ना जी किनके शिष्य थे? संत धन्ना जी किनके शिष्य थे? तो स ऑप्शन संत रामानंद जी की। किनके शिष्य थे? संत रामानंद जी के शिष्य थे धन्ना जी। क्वेश्चन नंबर 28, लालनाथ जी, चोखना चोखनाथ जी, सवाई दास जी संत की संप्रदाय से संबंधित हैं, किस संप्रदाय से? जसनाथी संप्रदाय से। ऑप्शन ए सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 29, गोडवाड़, सिरोही, आबू, मेवाड़ तथा गुजरात में जैन धर्म के एक तीर्थकर के जीवंत स्वामी स्वरूप की परिचायक मूर्तियां सर्वाधिक संख्या में निर्मित हुई है। ये जीवंत स्वामी तीर्थकर हैं कौन है? महावीर स्वामी जी। ऑप्शन दस सही रहेगा। क्वेश्चन 30, दयाबाई व सहजोबाई का संबंध किस संप्रदाय से रहा है? दयाबाई व सहजोबाई की संप्रदाय चरणदासी संप्रदाय से दोस्तों। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन 31 है, वागड़ की मीरा के नाम से निम्न में से कौन प्रसिद्ध है? वागड़ की मीरा, वागड़ की मीरा गौरी बाई दोस्तों, वागड़ की मीरा गौरी बाई। क्वेश्चन 32, मलुकनाथ किस पंथ के साधु थे? मलुकनाथ किस पंथ के साधु थे? किसके थे? गरीबदास जी के। ऑप्शन ए यहां पे सही रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जिसमें कुछ भी गलती मिले दोस्तों, समझ गए आप यहां पे। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 33 की ओर। सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शासनकाल में राजस्थान आए थे?
किसके शासनकाल में आए थे? पृथ्वीराज चौहान तृतीय के शासनकाल में। द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन चौंतीस, रामसनेही संप्रदाय की प्रमुख पीठ शाहपुरा शाखा के प्रवर्तक थे। तो मिलान वाला क्वेश्चन था वहां पर, मिलान वाला नहीं था, यानी कि चार ऑप्शन जिनमें से असुमेलित को छांटना था आपको, वहां पर यह क्वेश्चन हमने कर लिया है। शाहपुरा शाखा रामसनेही संप्रदाय के उसके संस्थापक कौन थे? तो ऑप्शन द संत रामचरण जी। कौन थे? संत रामचरण जी। क्वेश्चन पैंतीस, संत जाम्भोजी का जन्म किस स्थान पर हुआ था? जाम्भोजी का जन्म पूछा है प्यारे मित्रों, कहां पर हुआ था? पीपासर नागौर में, पीपासर नागौर के अंदर। क्वेश्चन छत्तीस, नाथ संप्रदाय के राजस्थान में प्रमुख संत हुए। नाथ संप्रदाय के राजस्थान में प्रमुख संत थे भरतहरि जी। कौन थे? भरतहरि जी। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन सैंतीस, पाशुपति संप्रदाय का संस्थापक कौन था? पाशुपति संप्रदाय और उसका संस्थापक कौन था? तो सही रहेगा ऑप्शन ब लकुलिस दोस्तों, पाशुपति संप्रदाय का संस्थापक लकुलिस। क्वेश्चन अड़तीस है, संत पीपा जो गागरोन के शासक थे किस राजपूत शाखा के थे? पीपा जी किस शाखा के थे? रा, किस राजपूत शाखा के थे? तो ऑप्शन ब खींची शाखा के दोस्तों। किसके थे? खींची शाखा के। क्वेश्चन उनचालीस है, नाथद्वारा रा, राजसमंद में श्रीनाथ जी का मंदिर किस संप्रदाय से संबंधित है? किस संप्रदाय से? वल्लभ संप्रदाय से, वल्लभाचार्य ने जिसकी स्थापना की दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चालीस है, राजस्थान के किस संत के प्रमुख शिष्य बावन स्तंभ के नाम से, एक सौ बावन शिष्य थे जिनमें से बावन शिष्य मुख्य शिष्य थे जिन्हें बावन स्तंभ कहा जाता था, किस संत के थे? तो सही रहेगा ऑप्शन स यहां पे दादू दयाल जी के, दादू दयाल जी के। क्वेश्चन इकतालीस है, पर्यावरण चेतना जैसी आधुनिक शब्दावली का महत्व है बहुत पहले से ही किस संत ने जान लिया था? किन्होंने जान लिया था? तो ऑप्शन ब सही रहेगा जाम्भोजी ने। किन्होंने? जाम्भोजी ने। क्वेश्चन बयालीस है कि संप्रदाय के अनुयायियों को बयालीस नियमों का पालन करना पड़ता है, फोर्टी टू नियम्स रूल्स, चरणदासी संप्रदाय के अनुयायियों को। क्वेश्चन तैंतालीस, निम्नलिखित में से कौन सा संप्रदाय निर्गुण भक्ति संप्रदाय नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा संप्रदाय निर्गुण भक्ति संप्रदाय नहीं है दोस्तों? दादूपंथी है, रामदासी नहीं है, ये रहा, ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन चौवालीस, राजस्थान में वल्लभ संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल अभी अभी मैंने बताया वल्लभाचार्य के द्वारा राजसमंद के नाथ द्वारा में, नाथ द्वारा है दोस्तों, स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन पैंतालीस, रेण शाखा का संबंध है, किस संप्रदाय से? किसे? राम सनेही संप्रदाय से। द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन छियालीस, आचार्य तुलसीदास ने अणुव्रत आंदोलन का सूत्रपात कब किया था? कब किया था अणुव्रत आंदोलन का सूत्रपात? उन्नीस सौ उनपचास में दोस्तों। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन सैतालीस, राजस्थान का उत्तर तोताद्री कहलाता है। उत्तर तोताद्री कहलाता है गलता जी दोस्तों, जो जयपुर में है ना गलता जी वो। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, एक सौ बीस शब्दवाणियां, एक सौ बीस शब्दवाणियां नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? एक सौ बीस शब्दवाणियां जाम्भोजी का ग्रंथ है। किनका है ये? जाम्भोजी का। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, परिणामी संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? परिणामी संप्रदाय के प्रवर्तक तो नाम से पता चल जाएगा प्राणनाथ जी थे। कौन थे? प्राणनाथ जी दोस्तों। क्वेश्चन पचास, ईश्वर मनुष्य के सद्गुण को पहचानता है तथा उसकी जाति नहीं पूछता। आगामी दुनिया में कोई जाति नहीं होगी, यह सिद्धांत किस संत का था? यह सिद्धांत था दादू दयाल जी का। किनका था? दादू दयाल जी का। क्वेश्चन इक्यावन है, मुकाम धाम किस संप्रदाय के लिए प्रसिद्ध है? मुकाम धाम किसके लिए? विश्नोई संप्रदाय के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों, प्रमुख पीठ है वहां पर। क्वेश्चन नंबर बावन, लोक संत लालदास जी का जन्म किस स्थान पर हुआ था? लोक संत लालदास जी का जन्म कहां पर? धौलीदू के अंदर, धौलीदू अलवर के अंदर। क्वेश्चन तिरपन, आमेर की मीरा किसे कहा जाता है? आमेर की मीरा बालाबाई को दोस्तों। किनको कहते हैं? बालाबाई, आमेर की मीरा। क्वेश्चन 54, राजस्थान के किस संत द्वारा सत्यभामाजी नुरुसण की रचना की गई थी? किनके द्वारा की गई थी? दादू दयाल जी के द्वारा। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पचपन, परिणामी संप्रदाय के संस्थापक, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो प्यारे मित्रों, जब ऐसे क्वेश्चन हम पेपरों से उठाते हैं जो पेपरों में पूछे गए, तो बहुत बार कुछ क्वेश्चन होते हैं जो रिपीट हो, हो जाते हैं। प्राणनाथ जी, परिणामी संप्रदाय के संस्थापक प्राणनाथ जी। नेक्स्ट है, राजस्थान में नाथ संप्रदाय के बैराग पंथ का प्रमुख केंद्र कहाँ है? बैराग पंथ का प्रमुख केंद्र है पुष्कर के राताडूंगा में। ऑप्शन आपका यहाँ पे बस सही रहेगा। क्वेश्चन सत्तावन, संत कर्माबाई का जन्म किस स्थान पर हुआ था? कर्माबाई का जन्म कहां पर हुआ था प्यारे मित्रों? कालवा गांव नागौर में नहीं है, यह आ गया डीडवाना कुचामन में।
देखिए कर्माबाई का जन्म तो हुआ था कालवा डीडवाना कुचामन, और हरनावा डीडवाना कुचामन जो गांव है जो परबतसर तहसील में आता है, कालवा आता है मकराना तहसील में, हरनावा आता है परबतसर तहसील में। हरनावा के अंदर रानाबाई का जन्म हुआ था, रानाबाई, समझ गए। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, संत लालदास जी का समाधि स्थल कहां पर है? लालदास जी का समाधि स्थल नगला गांव में। कहां पर है? नगला गांव के अंदर दोस्तों। क्वेश्चन 59, निम्नलिखित में से कौन निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक थे? निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक संत हरिदास जी। कौन थे? संत हरिदास जी। क्वेश्चन 60, सहजोबाई का गुरु कौन थे? सहजोबा, सहजोबाई के गुरु कौन थे? चरणदास जी। ब ऑप्शन देखिए चरणदास जी। क्वेश्चन 61, राजस्थान के प्रसिद्ध संत जिनका संबंध कतरियासर बीकानेर से है, राजस्थान के प्रसिद्ध संत जिनका संबंध कतरियासर बीकानेर से है वो है संत जसनाथ जी दोस्तों। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन 62 है, संत मावजी की पीठ कहां पर स्थित है? संत मावजी की पीठ, मावजी की पीठ है साबला गांव डूंगरपुर में, साबला गांव डूंगरपुर के अंदर। क्वेश्चन 63, कौन से संत दर्जियों के आराध्य माने जाते हैं? कौन से संत दर्जियों के आराध्य हैं? तो ऑप्शन से सही रहेगा संत पीपा, संत पीपा दोस्तों। क्वेश्चन 64, राजस्थान के वह संत जिन्होंने मुस्लिम संत से दीक्षा ग्रहण की थी, मुस्लिम संत से दीक्षा लेने वाले राजस्थान के संत लालदास जी। कौन थे? लालदास जी दोस्तों। क्वेश्चन 65, राजस्थान के वे सूफी संत जिन्हें ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने सुल्तान तारकिन, सन्यासियों का सुल्तान की उपाधि दी थी, सन्यासियों का सुल्तान शेख हमीदुद्दीन नागौरी, शेख हमीदुद्दीन नागौरी दोस्तों। क्वेश्चन 66, कि संप्रदाय के अनुयायी देखते हुए अंगारों में कतरियासर बीकानेर में अग्नि नृत्य करते हैं। कि संप्रदाय के अनुयायी है जो देखते हुए अंगारों में कतरियासर बीकानेर में अग्नि नृत्य करते हैं, जसनाती संप्रदाय के अनुयायी दोस्तों। क्वेश्चन 67, जाम्भोजी का समाधि स्थल कहाँ इस कहां पर है? जाम्भोजी का समाधि स्थल मुकाम बीकानेर में। कहां पर है? मुकाम बीकानेर में। जाम्भोजी ने किस स्थान पर विश्नोई संप्रदाय की स्थापना की? जाम्भोजी ने कहां पर की थी विश्नोई संप्रदाय की स्थापना? तो द ऑप्शन सही रहेगा समराथल बीकानेर में, समराथल बीकानेर में। क्वेश्चन 69, संत जसनाथ जी ने 12 वर्ष तक की बारह वर्ष तक किस स्थान पर साधना की थी? कहां पर की थी? गोरखमालिया में। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन सत्तर, गौरीबाई का मंदिर कहां पर स्थित है? गौरीबाई का मंदिर है डूंगरपुर में। कहां पर है गौरीबाई का मंदिर? डूंगरपुर में दोस्तों। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन इकहत्तर है, पचास वाणियां नामक ग्रंथ की रचना किस संत ने की थी? पचास वाणियां ग्रंथ किनका है? तो ए ऑप्शन सही रहेगा, ज्ञानमती बाई का। किनका है? ज्ञानमती बाई का। क्वेश्चन बहत्तर, निशानी नामक काव्यकृति की रचना किस संत द्वारा की गई? निशानी नामक काव्यकृति की रचना किस संत के द्वारा की गई? तो ऑप्शन स सही रहेगा, संत हरिराम दास जी के द्वारा। संत हरिराम दास जी के द्वारा। क्वेश्चन 73, सुंदर विलास के रचयिता थे, तो नाम से पता चल जाएगा सुंदर विलास, सुंदर दास जी। कौन थे? सुंदर, सुंदर दास जी। क्वेश्चन 74 है, गुदड़ संप्रदाय की प्रधान पीठ कहां स्थित है? गुदड़ संप्रदाय की प्रधान पीठ है दांतड़ा में। कहां पर है? दांतड़ा के अंदर। क्वेश्चन 75, अभिलेखों के आधार पर राजस्थान में आठवीं सदी के मध्य किस देवता की सर्वोच्च रूप से पूजा की जाती थी? वो है देवता शिव। ऑप्शन है सही रहेगा। क्वेश्चन 76, नाथ संप्रदाय की केंद्रीय मठ की स्थापना किस स्थान पर हुई है? नाथ संप्रदाय का केंद्रीय मठ है जोधपुर के महामंदिर में। कहां पर है? जोधपुर के महामंदिर में। क्वेश्चन 77, लोक संत पीपा की गुफा कहां पर है? लोक संत पीपा और पीपा की गुफा टोडा गांव। अब प्यारे मित्रों ये टोडा गांव केकड़ी में आ गया है, याद कर लेना, टोडा गांव केकड़ी में है। अगला क्वेश्चन, कि सूफी संत ने नागौर के पास सुचाल गांव में अपना केंद्र बनाकर शांतिपूर्वक प्रचार किया था। कि सूफी संत ने? तो शेख हमीमुद्दीन नागौरी ने। शेख हमीमुद्दीन नागौरी ने नागौर के पास सुचाल गांव में अपना केंद्र बनाकर शांतिपूर्वक प्रचार किया था दोस्तों। क्वेश्चन 79, ब्रह्मचरित्र व ब्रह्म ज्ञान सागर नामक ग्रंथों की रचना किस संत ने की थी? किसने की थी? ब्रह्मचरित्र ब्रह्म सागर संत चरणदास जी ने। संत चरणदास जी ने। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन अस्सी है, खेजड़ी के वृक्ष व वन्य जीवों के महत्व को समझाने वाले संत थे। कौन से संत थे दोस्तों? ये थे ऑप्शन स सही रहेगा, संत जाम्भोजी। कौन थे? संत जाम्भोजी।
क्वेश्चन 81, संत धन्नाजी के द्वारा रचित पदों को कहा जाता है। धन्नाजी के द्वारा रचित पद क्या कहलाते हैं? धन्नाजी की आरती, धन्नाजी की आरती दोस्तों। क्वेश्चन 82 है, राजस्थान के किसी किस सूफी संत को वांगड़ बांगड़ के धनी के नाम से जाना जाता है? बांगड़ के धनी हजरत शक्कर पीर बाबा नरहड़ के हजरत शक्कर पीर बाबा, स ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, करौली में स्थित मदन मोहन जी का मंदिर किस संप्रदाय से संबंधित है? करौली में स्थित मदन मोहन जी का मंदिर किस संप्रदाय से संबंधित है? तो ऑप्शन स सही रहेगा, गौड़ीय संप्रदाय से। किससे है? गौड़ीय संप्रदाय से। क्वेश्चन 84, सहज प्रकाश वह सोलह तिथि नामक ग्रंथ की रचना किस संत ने की थी? सहज प्रकाश सोलह तिथि, यह सहजोबाई का नाम से सहज सहजोबाई के ग्रंथ, ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन 85 है आपका, अच्छा क्वेश्चन है ये भी। तेरापंथी जैन संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? कौन थे? भीकम जी दोस्तों, ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन 86, दादूपंथी संप्रदाय की नागा शाखा का प्रवर्तक किसे माना जाता है? दादूपंथी संप्रदाय की नागा शाखा का प्रवर्तक किसे माना जाता है? सुंदरदास जी को। ऑप्शन ब सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका, मंत्र राज प्रकाश कि संत के आध्यात्मिक विचारों का संकलन है, कि संत के? तो ऑप्शन दस सही रहेगा, संत हरिदास जी के, संत हरिदास जी के। क्वेश्चन 88, बाबा रामदेव जी ने किस संप्रदाय की स्थापना की थी? कामड़िया संप्रदाय की स्थापना बाबा रामदेव जी ने की थी, कामड़िया, कामड़िया संप्रदाय की। क्वेश्चन 88, संत मीराबाई का बचपन का नाम था, मीराबाई के बचपन का नाम क्या था? बता दो, क्या नाम था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। पेमल था दोस्तों, क्या नाम था? पेमल। क्वेश्चन 89, सॉरी 90, राजस्थान का वह कौन सा संत है जिसने फतेहपुर सिकरी में अकबर से भेंट की थी? फतेहपुर सिकरी में अकबर से भेंट की थी दादू दयाल जी ने। किन्होंने की थी? दादू दयाल जी ने दोस्तों। क्वेश्चन इक्यानवे, निरंजनी संप्रदाय के प्रवर्तक जिन्हें कलयुग का वाल्मीकि कहा जाता है कौन है? तो वह ऑप्शन सही रहेगा, संत हरिदास जी, कलयुग का वाल्मीकि, कलयुग का वाल्मीकि। क्वेश्चन 92, जाम्भोजी के अनुयायी किस रूप में जाने जाते हैं? जाम्भोजी के अनुयायी विश्नोई के रूप में, विश्नोई के रूप में। क्वेश्चन तिरानवे, सुप्रसिद्ध कायाबेली, पहला क्वेश्चन में ही बताया था आपको मैंने, तो सुप्रसिद्ध कायाबेली नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? तो ऑप्शन से सही रहेगा दादू दयाल जी ने। किन्होंने की थी? दादू दयाल जी ने। क्वेश्चन 94, रामसनेही संप्रदाय का फूलडोल महोत्सव कहां पर आयोजित होता है? कहां पर होता है? शाहपुरा में। कहां पर? शाहपुरा के अंदर। क्वेश्चन 95, जसनाथ जी ने कितने वर्ष की आयु में कतरियासर में जीवित समाधि ली थी? जसनाथ जी ने कितने वर्ष की आयु में कतरियासर में जीवित समाधि ली थी? कितने? 24 वर्ष की आयु में। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन चिन्ह में वह संप्रदाय जिसका मूल मंत्र श्री कृष्ण शरणम नमः है, कि संप्रदाय क्या? श्री कृष्ण शरणम नमः है मूल मंत्र वल्लभ संप्रदाय का। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन 97, कि संत ने 14वीं सदी में भक्ति आंदोलन को उत्तरी भारत में प्रबल बना दिया था। कि संत ने, अच्छा क्वेश्चन है ये, इंपॉर्टेंट है, रामानंद ने दोस्तों। देखिए ब द एस है ऊपर नीचे हो गए यहाँ पे। क्वेश्चन 98, संत दादू दयाल जी के गुरु कौन थे? संत दादू दयाल जी के गुरु कौन थे? वृंदानंद जी। कौन थे? वृंदानंद जी। क्वेश्चन 99, कि संत को राजस्थान का नरसिंह कहा जाता है। कि संत को राजस्थान का नरसिंह, तो कवि दुर्लभ को। किनको? कवि दुर्लभ को दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 100, अलकिया संप्रदाय की राजस्थान में प्रमुख पीठ, अलकिया संप्रदाय की राजस्थान में प्रमुख पीठ बीकानेर में। कहां पर है? बीकानेर के अंदर। क्वेश्चन 101 है, गुदड़ संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? गुदड़ संप्रदाय की स्थापना की थी संत दास जी ने। किन्होंने? संत दास जी ने दोस्तों। क्वेश्चन 102, निम्नलिखित संतों में से कौन जन्म से मुसलमान थे? जन्म से मुसलमान कौन थे? संत लालदास जी थे। कौन थे? संत लालदास जी। स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन 103, मुगल सम्राट अकबर द्वारा कि संत को फतेहपुर सीकरी आमंत्रित किया गया था, वह संत कौन थे? दादू दयाल जी थे। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन 104, राजस्थान में तेरह पंथ के प्रवर्तक, राजस्थान में तेरह पंथ के प्रवर्तक थे भीकण जी। कौन थे? भीकण जी। द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 105, भक्ति आंदोलन का आदि पुरुष या भक्ति आंदोलन का मूल पुरुष कहा जाता, किनको कहा जाता है? शंकराचार्य। ऑप्शन सही यहां पे सही रहेगा। तो आपसे जो मैंने एक निवेदन आज रखा है, वो निवेदन है, आप सभी साथी हमारे साथ इंस्टाग्राम पर जरूर जुड़े दोस्तों। इंस्टाग्राम पर अगर आप जुड़ रहे हैं तो देखिए सीधा अगर आप सर्च करते हैं तो इस नाम से सर्च कर लीजिए, वरना इसकी लिंक, इंस्टाग्राम की जो लिंक है ना, वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में जाकर इंस्टाग्राम की लिंक है वो आप देख सकते हैं, वहां से हमारे साथ जुड़ सकते हैं दोस्तों। और जुड़ना ही है आज आपको। कैसा लगा आज का ये वीडियो, आज के ये क्वेश्चन जो rajasthankeloksantएवंसम्प्रदायों से जुड़े हुए थे दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।